जिन वाक्यों के अंत में पड़ता है, पड़ता था, पड़ेगा आदि शब्द आते हैं उनमें has to, have to, had to का प्रयोग किया जाता है। अर्थात व्यवस्था या मजबूरी प्रकट करने के लिए has to, have to, had to का प्रयोग किया जाता है तथा इसके बाद मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज़ करते हैं। प्रेजेंट टेंस में सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ हैज़ टू तथा प्लूरल सब्जेक्ट के साथ have to का प्रयोग करते हैं। पास्ट टेंस में प्रत्येक सब्जेक्ट, चाहे वो सब्जेक्ट सिंगुलर हो या प्लूरल, के साथ had to का तथा फ्यूचर टेंस में will have to, shall have to का प्रयोग करते हैं। चलिए इसे एग्जाम्पल के साथ समझते हैं। तो पहला एग्जाम्पल है, मुझे प्रतिदिन उसके लिए खाना बनाना पड़ता है। तो इसको english में हम कन्वर्ट करेंगे, I have to cook food for him daily. Second example है, हमें मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। We have to face the difficulties. उसे सुबह गर्म पानी पीना पड़ता है। She has to drink hot water in the morning. उसे रूम साफ करना है। She has to clean the room. जब वाक्य के अंत में ना है, नी है, ये सब आता है तब भी हम has to, have to, had to का यूज़ करते हैं। उसे अपने तरीके बदलने पड़े। She had to mend her ways. उन्हें वहाँ खाना खाना पड़ा। They had to eat food there.